हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके channel HTE help to earn में। दोस्तों, हम यहाँ डिस्कशन करेंगे कि क्या जो है मार्केट में आगे जो दिन Monday आ रहा है, मतलब थर्टीन मार्च को nifty banknifty क्या परफॉर्मेंस कर सकती है, तो उसी को डिस्कशन करेंगे। तो मेन चीज़ अभी तो मैं यहाँ पर डिस्कशन जो करना चाह रहा हूँ आप लोगों से वो ये है कि I D I डाटा है वो मैं देखना चाह रहा हूँ, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ कि देखिए ये अट्ठाईस फरवरी का देख लीजिए आप।
यहाँ पे।
तो एफ आई ने एफ आईज़ ने कैश मार्केट में पैंतालीस सौ उनसठ रुपये का बेचा है और डी आईज़ ने छियालीस सौ नौ रुपये ख़रीदा है। यानी रिटेलर ने यहाँ पे फोर्टी वन करोड़ के आसपास का, या मतलब फिफ्टी करोड़ मान लीजिए, तो फिफ्टी करोड़ का रिटेलर ने बेचा है, रिटेलर और प्रोज के द्वारा बेचा गया है, है ना। तो ये यहाँ पे भी ऐसा ही दो सौ करोड़ का बेचा है रिटेलर या प्रोज जो भी कह लीजिए, वो बेच रहे हैं, ठीक है ना। और जब वो बेच रहे हैं तो मार्केट क्या हो रही है कि मार्केट थोड़ा सा डाउन जा रही है जब वो बेचते हैं तो। यहाँ पे भी ऐसा हुआ, ज़्यादा नहीं हो रहा लेकिन थोड़ा बहुत हो रहा है, ठीक है। डी आई बाय कर रहे हैं, लेकिन अभी मुझे जो फिगर चौंकाने वाला, इसमें भी ज़्यादा फ़र्क नहीं है ना। यहाँ भी देखिएगा आप चार सौ चौबीस करोड़ का, यहाँ भी देखिए एक चीज़ कि एफ आईज़ ने कैश मार्केट में चार सौ चौबीस करोड़ का बेचा और डी आईज़ ने चौदह सौ अट्ठानवे करोड़ का। यहाँ एक मार्च से जो है फिगर कुछ चेंज हो गई है। तो फिगर क्या चेंज हो गई कि रिटेलर द्वारा बहुत हैवली, रिटेलर और प्रोज द्वारा बहुत हैवली बेचा जा रहा है। तो अभी ये एक सेंसिटिव चीज़ है, ठीक है ना। ये इस ये डेट तो आप छोड़ ही दिए क्योंकि इस टाइम तो आ, अडानी इसकी कोई डील हुई थी उस वजह से ये है। तो इसके बाद जो है कैश मार्केट में आ जाते हैं, मतलब तीन मार्च में आ जाते हैं। तो तीन मार्च में क्या देखिए कि दो सौ छियालीस करोड़ का एफ आईज़ ने बाई किया और डी आईज़ ने दो हज़ार नवासी करोड़ का बाई किया, ठीक है। मार्केट वन पॉइंट सिक्स परसेंट उठी है, लेकिन रिटेलर ने टोटल इन दोनों को रिटेलर और प्रोज द्वारा बेचा गया, यानी बाई तेईस सौ करोड़ का बेचा गया है। अब ये बड़े फिगर आ रहे हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। अभी एफ आईज़ और डी आईज़ दोनों ने बाई किया सात सौ इक्कीस और सात सौ सत्तावन करोड़ का। तो चौदह सौ करोड़ के मतलब के आसपास जो है वो रिटेलर या प्रोज ने बेचा है यहाँ पर। ये मान सकते हैं, मानी मतलब जो बैलेंस होता है वो रिटेलर और प्रोज ही बेचते हैं, मतलब बेचते या ख़रीदते हैं। तो आ, बाकी डाटा हमारे पास एफ आईज़ और डी आईज़ का ही होता है। तो अभी देखिए एफ आईज़ ने क्या किया, छत्तीस सौ इकहत्तर करोड़ का क्या किया है, बाई किया है। डी आईज़ ने जो है नौ सौ सैंतीस करोड़ का बेचा हुआ है। अब यहाँ पे भी जो है आ, रिटेल और प्रोज द्वारा बेचा गया है, यानी इसमें सत्ताईस अट्ठाईस सौ करोड़ का बेचा गया है। मतलब हैवी सेलिंग है जो हम देख रहे हैं, और मार्केट ज़ीरो पॉइंट टू उठी है, जबकि जिस हिसाब से बेचा जा रहा था तो उठना चाहिए मार्केट। एफ I इतनी बड़ी बाइंग करके गए, मार्केट उठी नहीं है। उठी भी कितना है तो ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट। तो ये एक मज़ेदार बात है। और जबकि एफ I ने मतलब डी आईज़ ने कुछ बेचा नहीं है, नौ सौ सैंतीस करोड़ ही बेचे हैं। और अभी नौ मार्च को आ जाते हैं तो नौ मार्च को भी देखिए कि एफ आईज़ ने पाँच सौ इकसठ करोड़ का बेचा है, डी आईज़ ने बयालीस करोड़ का बाई किया है ओवरऑल। और यहाँ पे लमसम पाँच सौ करोड़ के आसपास की सेलिंग जो है वो रिटेल और प्रोज द्वारा की गई है। अभी यहाँ पे दस मार्च को आ जाते हैं तो दस मार्च को भी यही सीन है कि एफ आईज़ ने दो हज़ार करोड़ का बेचा है, डी आईज़ ने तेरह सौ करोड़ का बाई किया है और बाकी बाइंग जो है वो रिटेल और प्रोज द्वारा की गई है, लमसम जो कि आठ सौ सात सौ करोड़ के आसपास है। ठीक है, तो ये डाटा हमें क्या दिखाता है कि कुछ अजीब सा हो रहा है मार्केट में। मार्केट वैसी नहीं है जैसे पहले जैसी थी, है ना। तो एक जो भी आता था रिटेलर जो है प्रोज जो है ज़्यादा बेचते ख़रीदते नहीं थे, तो ये एक डिफरेंस आ रहा है। और रिटेल के हिसाब से ही मार्केट घूम रही है, एक चीज़ ये भी है, आप देखेंगे तो। चलिए अभी आगे आ जाते हैं। दोस्तों ये चार्ट nifty फिफ्टी का खुला हुआ है और आपने ट्रेंड लाइन देख ही रहे हैं जो मैंने क्लोजली बनाई हुई हैं, है ना। और मार्केट में एक चीज़ आप समझ लीजिए कि जो इतना बड़ा गैप डाउन हुआ, ये दिखाता क्या है? ये गैप डाउन हमें ये दिखा रहा है कि ज़रा सा मतलब अगर थोड़ा भी जो है ग्लोबल मार्केट, ग्लोबल क्यूज़ जो है निगेटिव होंगी तो हमारी मार्केट कितनी ज़्यादा निगेटिविटी शो कर सकती है। तो वही चीज़ें हैं, ऊपर के लेवल सस्टेन करना बहुत मुश्किल हो गया है किसी भी कंडीशन में। और मार्च है तो फिर लोग सेल करके बाय करेंगे, लास्ट एंड में हो सकता है बाइंग आए, लेकिन अभी तो बाइंग नहीं दिख रही। लेकिन हमारी मार्केट निगेटिव है ओवरऑल, बस उसे बहाना चाहिए कि कहीं से भी निगेटिविटी मिल जाए तो उसे गिरा दिया जाए, है ना। तो अभी ये सारी चीज़ें जो है आप देख ही रहे हैं चार्ट पर, चार्ट पे आपको एकदम क्लियर है। अब चार्ट में ये लेवल होल्ड किया गया, सत्रह चार सौ का लेवल होल्ड किया जा रहा है, कोशिश की जा रही है कि इसको होल्ड किया जाए। लेकिन मैं पहले से भी कहता आ रहा था कि मार्केट को गिरना है, बस बहाने ढूंढे जा रहे हैं कि कैसे मार्केट को गिराया जाए। तो दोस्तों यहाँ पे एक कंफर्मेशन आप समझिए कि मार्केट ने क्या किया है। तो अगर आप इस चीज़ को समझेंगे कि मार्केट अगर यहाँ से जो है, यहाँ से गिरी, इसके बाद रिट्रेसमेंट किया इसने, रिट्रेसमेंट करने के बाद यहाँ पर अगर मतलब ये लेवल अगर ब्रेक करती है मार्केट सत्रह दो सौ साठ यानी सेवनटीन टू फिफ्टी अगर ब्रेक होता है इस बार, तो मार्केट जो है और नीचे जा सकती है। सोलह आठ सौ, सोलह नौ सौ के टारगेट बड़ी ईजिली आ सकते हैं, देखने को मिल सकते हैं हमें।
ठीक है, ये लॉन्ग टर्म बात हो गई, है ना। और कहाँ तक हम जा सकते हैं, तो कहाँ तक जाने के लिए ये हमारे पास है सोलह सात सौ चौरानवे, सोलह आठ सौ, तो जो जो कि मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ तक के लेवल हो सकते हैं। माइट बी पॉसिबल कि यहाँ तक हम ट्रैवल कर लें, है ना। लेकिन कहाँ तक करेंगे वो मार्केट ही बताएगी। इंट्राडे में कैसे ट्रेड करते हैं उसको डिस्कशन करते हैं। तो दोस्तों 15 मिनट का चार्ट मैंने खोला हुआ है nifty फिफ्टी का। अगर यहाँ पे आप देखेंगे और इस वाले लेवल को, ये जो यहाँ से यहाँ तक का जो लेवल है, अगर इसको आप छोड़ देंगे तो मार्केट जो है वो इसी रेड और ग्रीन लाइन के अंदर ही ट्रैवल कर रही है। तो मोस्ट पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से फिर ये यहाँ पे आ जाए। सत्रह एक सौ के आसपास के तो टारगेट दिख ही रहे हैं, बाकी और हम देख सकते हैं। देखिए ये जो है हाई मार्क कर लीजिए सत्रह तीन सौ, मतलब सत्रह तीन सौ अगर ब्रेक होगा तो फिर नीचे के लिए सत्रह टू फिफ्टी रख लीजिए आप। सत्रह दो सौ पचास अगर ब्रेक होता है तो फिर सत्रह एक सौ तक हम बड़ा ईजिली जा सकते हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं है। और सोलह आठ सौ तक के टारगेट हो सकते हैं। और गैप अप की उम्मीद बहुत कम है, हाँ गैप डाउन या फ्लैट खुलने की उम्मीद ज़्यादा है मार्केट में जो अभी तक देखी जा रही है। और अगर गैप अप होता है तो सेलिंग ही वहाँ से आएगी, तो प्राइस एक्शन देखकर हम सेलिंग कर सकते हैं। कहीं भी गैप अप खुले तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा रहेगा कि अगर मार्केट गैप अप खुलती है और सस्टेन अगर नहीं कर पाती, हम प्राइस एक्शन देखेंगे, प्राइस एक्शन के बिहाफ पे ही हम सेल या बाय करेंगे। तो बाय तो बनता नहीं गैप अप में, और सेल बनेगा अगर वो सस्टेन नहीं कर पाएगा तो। प्राइस एक्शन देखेंगे, सस्टेन नहीं करेगा तो हम सेल करेंगे। nifty में ये हो गया, bank nifty देख लेते हैं। चलिए तो दोस्तों bank nifty में भी वन मिनट का चार्ट खुला हुआ है और आप देख रहे होंगे लाइन है जो मैंने पहले से बना कर रखी थी वो आज भी वहाँ से रेजिस्टेंस फेस हो रहा है और रेजिस्टेंस वहाँ से लेकर मार्केट नीचे की तरफ आ रही है। ठीक है, ओवरऑल और बयालीस हज़ार तो एक रेजिस्टेंस है ही है, उसके अलावा भी बयालीस तो बहुत दूर की बात है, वहाँ तक जा नहीं पा रहा है। तो अगर इस चीज़ को भी देखेंगे तो nifty में जो बाइंग आई भी थी वो इसी वजह से थी क्योंकि जो है वो bank nifty उठ रहा था। और bank nifty दोस्तों क्यों उठ रहा था, आप देख रहे होंगे कि अडानी ग्रुप में जो कॉन्फिडेंस आया, एक डील हुई, उसके बाद जो है बैंकों ने उठना चालू किया। लेकिन देखिए कि रिटेल और प्रोस बेच रहे हैं, इसका मीनिंग ये है कि वो लोग डरे हुए हैं, वो लोग अपना प्रॉफिट सेव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बैंकों से भरोसा उठ रहा है, तो बैंक बैंकिंग सेक्टर में सेलिंग आ रही है बहुत तेज़ी से। तो जब भी एक हाई लगेगा तो सेलिंग आएगी, ये हमें क्लियर हो गया है। ठीक है, अब इतना बड़ा जो गैप अप यहाँ पे मार्केट ने आ, किया है, ये फिल हो भी सकता है, लेकिन उस फिल करने में हम नहीं जाएंगे अभी। यहाँ पर अभी हम नीचे की तरफ देखेंगे कि वो यहाँ तक, ये मार्केट अगर यहाँ तक आई है तो फिर यहाँ तक आने की कोशिश करेगी, उनतालीस सात सौ के आसपास आने की कोशिश करेगी, उनतालीस छः सौ, उनतालीस सात सौ आने की कोशिश करेगी। तो अगर यहाँ पे हम देखें तो यहाँ तक जाने की कोशिश करें तो ये हमारे लॉन्ग टर्म व्यू हो गए, ठीक है ना। उनतालीस छः सौ तक के टारगेट हमारे लॉन्ग टर्म व्यू हो गए। इसके नीचे ब्रेक डाउन होता है, उनतालीस छः सौ ब्रेक होता है, तो फिर आगे हम, जैसे हमने पहले भी अपनी वीडियोज़ में डिस्कशन किया था कि हम आगे के लिए बैठ सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आ जाते हैं फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे, एक मिनट। तो दोस्तों फिफ्टीन मिनट का चार्ट खोल लिया है मैंने और आप देख रहे होंगे कि यहाँ गैप अप के बाद जो है, सॉरी गैप डाउन के बाद जो है मार्केट ने कोशिश तो बहुत करी, मार्केट ने कोशिश करी है, देखिए यहाँ से जो है ऊपर जाने, इस कैंडल को ही क्रॉस करने की काफ़ी टाइम कोशिश करी, मतलब चालीस छः सौ क्रॉस करने की काफ़ी कोशिशें हुई, लेकिन फेल हो गई। फेल हो गई तो एक यहाँ से स्टीप फॉल आया। फॉल आने के बाद जो है फिर उस वहाँ से एक रिट्रेसमेंट यानी प्रॉफिट बुकिंग आई इसकी जो सेलिंग थी, फिर उसके बाद फ्रेश सेलिंग आ गई और फ्रेश सेलिंग में लास्ट टाइम जाते जाते लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग करी, है ना, तो वो थोड़ा सा उड़ गया है। तो अभी हमें देखना है इसका लो, इंट्राडे प्लान कर लेते हैं। तो इंट्राडे प्लान करने के लिए ये जो लो है चालीस तीन सौ तैंतालीस है, यानी फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड अगर ब्रेक होता है, चालीस तीन सौ अगर ब्रेक होता है तो हम ईजिली, अगर फ्लैट ओपनिंग होती है तो फ्लैट ओपनिंग होकर अगर ये पॉइंट ब्रेक होता है तो हम बैठ सकते हैं। और गैप अप ओपनिंग होकर थोड़ा रिस्क रहेगा, लेकिन गैप अप ओपनिंग होती तो भी बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी अगर सौ पॉइंट के आसपास ही गैप अप ओपनिंग होती है तो हम बैठ सकते हैं। या अगर चालीस छः सौ के आसपास की गैप अप ओपनिंग होती है तो वहाँ पर हम सेलिंग के लिए सोच सकते हैं अगर प्राइस एक्शन हमें मिलता है तो, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर जैसे ही इस पॉइंट के नीचे मिलेगी तो हम चालीस इस पॉइंट के आसपास ओपनिंग हो या फ्लैट ओपनिंग हो और चालीस तीन सौ टूटें, तो चालीस तीन सौ जैसे टूटेगा तो हम ईज़िली बैठ सकते हैं इंट्राडे के लिए सेलिंग में। और उन उनतालीस सात सौ जैसे मैंने उसमें बताया कि टारगेट हो सकते हैं, तो हो सकता है कि उसके आसपास या उससे चालीस हज़ार का एक साइकोलॉजिकल लेवल है तो वो भी एक सपोर्ट का काम करेगा, कहीं ना कहीं हो सकता है। तो चालीस हज़ार तक हम जा सकते हैं, चालीस एक सौ, चालीस, चालीस हज़ार, चालीस एक सौ तक के टारगेट हमारे हो सकते हैं, ठीक है ना। ये इंटरडे प्लान हो गया। और अपसाइड तो हम सोच नहीं सकते हैं, हाँ अगर प्राइस एक्शन मिलता है लाइव मार्केट में तो उसमें हम जा सकते हैं, उसको भी कर सकते हैं, लेकिन वो रिस्की रहेगा क्योंकि ट्रेंड जो है वो निगेटिव है और मार्केट भी निगेटिविटी शो कर रही है। ग्लोबल क्यूज़ अगर पॉजिटिव रहे तो हम इस ये सारी चीज़ें सोचेंगे, वो मॉर्निंग में देखेंगे क्या अपडेट्स रहती हैं, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें।
तो दोस्तों अगर।
Thank you दोस्तों।